मेरट के बात करते हैं जहां भूसा मंडी में कल जो अतिक्रमन को लेकर आगजनी की घटना हुई उसमें 12 आरोपियों को पुलिस दे गिरुफतार कर लिया है आपको बता दे कि इसमें लगंग 1.500 जुगी जोपडिया जल कर राक हो गई थी इसके लिए ये सरकारी जमीनों को खाली कराने का प्रियास करेगा तो आगजनी करेंगे इसको मैं सीधा सीधा कह सकता हूँ ये लेंड जिहाद है सरकारी जमीनों पर पान का खोका रखके और उन पर कबजा करके सरकारी जमीनों को कबजाना जे जिहाद है ये जिहाद कस्मीत में भी है ये जिहाद भारत के अन्ने छेतरों में भी है इस जिहाद को मेरठ में भी प्रानब करने का प्रियास है इसको क्या कहें सरकारी जमीन है परसासन उसको खाली करानेंगे तो विरोध करेंगे आग जनी करेंगे परसासन उसको और अतिकर्मन के नाम पर खटाने का प्रियास करेंगे तो आने वाले रास्तों में हिंदों की गाड़े पर पत्थराव करेंगे सरकारी गाड़ेंगे यह तांडव नहीं है तो क्या है यह जिहाद नहीं तो यह क्या है क्यों क्योंकि सरकारी जमीनों पर कबजा करके और बंगला देशी घुस्पैटी रोंगिया जैसे लोगों को इस्थापित करना इसी परंपरा का यह है जो आगजनी का कांड़ है यह उसी का प्रणाम रहा है यह विरोध यह विरोध कैसा सरकारी जमीन है तो परसासर खाली नहीं कराएगा क्या क्या अन्य छेतरों में सरकारी जमीने खाली नहीं होती यहीं क्यों विरोध JOSHुआ है और जब कबजे हो जाते हैं उनके सालों बाद को याद आता है देखिए जमीन खाली पड़ी हैं अधरी कम पर कबजा करने वाले हाईवे पर आप देखिए कितने लोग हैं जो टायर-पंचर की दुकान करते हैं और मनें अतिकर्मन हो गया अतिकर्मन का एक वर्स बाद अगर उसको परशासन भाली करा रहा है तो विरोध क्यों वह जमीन तो उनके बाप की नहीं है वह जमीन तो सरकारी है ना वह सरकारी संपत्ति है ना कलकु तो वह क कशेरी में भी पबजा करेंगे कनको तो जिरादीकारी की कोठी में भी कब्जा करेंगे करेंगे परसाशन वीरोध करेगा तो फिर आगजानी करेंगे यह कैसा तंड़ के करना चाहते है टेक